नमस्कार मित्रों, मैं NAGESH KUMAR SHARMA स्वागत करता हूँ आप सबका। और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं घर के अंदर वास्तु के अनुसार सीढ़ियों का उचित स्थान कौन सा है। आपने भी सुना होगा, लोग कहते हैं वो सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ रहा है, उसने बुलंदी की सीढ़ियाँ पार कर ली हैं। तो सीढ़ियाँ इंसान को सफलता की ओर ले जाती हैं यदि उनका स्थान घर में सही जगह पर हो। तो आज आप मेरे साथ में यही जानेंगे कि सीढ़ियाँ किस जगह बनाई जाएं जिससे वे हमें जीवन में सफलता प्रदान करें। घर के अंदर पश्चिम, दक्षिण ये दो स्थान ऐसे हैं जहाँ पर हम सीढ़ियाँ बना करके अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। ये दो स्थान सबसे उचित हैं। उसके अलावा नैऋत्य और वायव्य कोण में भी थोड़ा स्थान जगह छोड़ करके आप सीढ़ियाँ बना सकते हो, जो कि इन नक्शों के अंदर आप देख सकते हो। मैंने सही स्थान मार्क किए हुए हैं, उस स्थान पर आप सीढ़ियाँ बनाएं। भूल करके भी मित्रों ईशान कोण में सीढ़ियाँ ना बनाएं। ईशान कोण की सीढ़ियाँ हमें आर्थिक नुकसान देती हैं और हमारी पुत्र संतान को हानि देती है, उसके जीवन को खराब करती हैं। उत्तर दिशा में बनाई हुई सीढ़ियाँ हमें आर्थिक रूप से बर्बाद करती हैं, क्योंकि उत्तर दिशा, पूर्व दिशा, ये दिशाएँ हमेशा पश्चिम और दक्षिण से हल्की होनी चाहिए और सीढ़ियाँ बना करके हम इन दिशाओं को भारी कर देते हैं, जिससे हमें शारीरिक और आर्थिक हानि उठानी पड़ती है। और ब्रह्म स्थान जो घर का बीच है, मध्य स्थान है, उसमें भी कभी भूल करके सीढ़ियाँ नहीं बनानी चाहिए। ये स्थान तो हमेशा खाली, स्वच्छ और हल्का ही रहना चाहिए। ये मकान की नाभि है, मध्य स्थान है। यदि ये बिगड़ गया तो पूरे मकान में रहने वाले लोगों का शारीरिक और आर्थिक स्वरूप बिगड़ जाता है। और मित्रों, कुछ सावधानियाँ कि सीढ़ियाँ ऐसी जगह बनाएं कि मुख्य द्वार से जब हम प्रवेश करें तो सीढ़ियाँ हमें दिखाई नहीं देनी चाहिए। दूसरी बात का ध्यान रखें, सीढ़ियाँ हमें हमेशा दक्षिणावर्ती घूमनी चाहिए, यानी जैसे कि घड़ी की सुई घूमती है क्लॉकवाइज, वैसे ही सीढ़ियाँ घूमनी चाहिए। सीढ़ियों की दो स्थिति सबसे श्रेयस्कर हैं। पश्चिम में बनाएं तो चढ़ते समय पश्चिम में मुख हो और उतरते समय पूर्व में मुख हो। दक्षिण में बनाएं तो चढ़ते समय दक्षिण में मुख होगा और उतरते समय उत्तर में मुख होगा। ये सर्वश्रेष्ठ स्थितियां हैं सीढ़ियों की। सीढ़ियों की स्टेप्स जो होती है, यानी सीढ़ियों की संख्या जो होती है, वे हमेशा विषम संख्या में रखें।
एक, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, सत्रह, इक्कीस, तेईस, इस प्रकार से आप सीढ़ियों की संख्या रखें। और एक इसका एक फार्मूला भी होता है, सीढ़ियों की कुल संख्या में तीन का भाग दें और दो शेष बच जाने पर वो शुभ मानी जाती है। हाँ, एक बात का और ध्यान रखना है, सीढ़ियाँ एक गोलाई में जो लगाते हैं एकदम गोल राउंड ली हुई सीढ़ियाँ, वे उचित नहीं है। सीढ़ियाँ बनाएं हमेशा स्टेप ज़्यादा ऊंचाई लिए हुए ना हो, जिससे चढ़ने में असुविधा ना हो और वे अशुभ ऊर्जा भी उत्पन्न ना करें। उनकी ऊंचाई ठीक हो, चौड़ाई ठीक हो, इस प्रकार की सीढ़ियाँ घर में होनी चाहिए। दोनों तरफ रेलिंग हो तो और भी बढ़िया है। और पुराने वास्तु में तो सीढ़ियों में चढ़ते समय और उतरते समय दोनों तरफ दरवाजे भी बताए हैं, जो कि आजकल लोग नहीं लगाते हैं, लेकिन ये पुराना वास्तु है, यदि किसी को उचित लगे तो वो लगा सकते हैं। सीढ़ियों में कभी भी काले, लाल और नीले ऐसे रंगों का प्रयोग नहीं करें। सात्विक और शुभ रंगों का सीढ़ियों में प्रयोग करने से सीढ़ियाँ हमेशा सुख, शांति और सफलता प्रदान करती हैं। तो इस प्रकार मित्रों, मैंने आपको सीढ़ियाँ कहाँ हो, उसकी संख्या कितनी हो और क्या रंग हो, ये मुख्य मुख्य बातें बताई हैं। सीढ़ियों के नीचे जो जगह रहती है उसका प्रयोग कभी भी शौचालय या स्नानागार बनाने के लिए ना करें, ना ही उसमें शयन कक्ष या किचन बनाएं। ऐसा करने से आप अपने सुख शांति को प्रभावित कर सकते हैं। ऐसा करने से उस घर में रहने वाले लोगों का स्वास्थ्य खराब रहता है, आपस में लड़ाई झगड़े और मन मुटाव रहता है। तो उस स्थान को आप केवल चाहें तो स्टोर रूम के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, बाकी उसमें चप्पल जूते ये भी वहाँ रख नहीं सकते हैं। उस स्थान को आप खाली रखें। सजाने के लिए फ़िश एक्वेरियम कई लोग लगा लेते हैं, वो भी वहाँ रखना उचित नहीं है, ठीक नहीं है। तो इस प्रकार मित्रों, मैंने आपको संपूर्ण जो भी मुख्य मुख्य बातें हैं सीढ़ियों के बारे में वो बता दी हैं। इस प्रकार यदि आप इनका ध्यान रखते हैं तो आपको सुख सफलता मिलेगी। जय श्री राम। मित्रों, एक संदेश भी आपको देना चाहूँगा। यदि आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगती है तो ऐसी ही अपने जीवन में काम आने वाली और जानकारियों के लिए मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे आपको जीवन की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिल सके। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका आभार। जय श्री भैरव।